hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AARTI stitching में। फ्रेंड्स, आज के इस video में हम छत्तीस साइज़ के ब्लाउज़ की बैक नेक डिज़ाइन आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम ब्लाउज़ की लेंथ लेंगे, जो भी हमारी लेंथ है, जो भी हमारी लेंथ है उसमें एक इंच प्लस करके लेना है। तो इस तरीके से लेंथ का निशान लगाने के बाद लाइन को सीधा करेंगे। अब शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो शोल्डर लिए हैं हमने सात इंच और आर्म होल लेंगे सात इंच। अब हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे नौ इंच, ढाई इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। तो इस तरीके से लाइनों को सीधा कर लेंगे। तो कमर का निशान लगाएंगे, कमर का फोर्थ पार्ट लेंगे हम साढ़े सात इंच, ढाई इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। तो इस तरीके से हम अब इन लाइनों को सीधा मिला देंगे। डेढ़ इंच के आर्म होल में गोलाई दे देंगे। इस तरीके से हमें निशान लगाने के बाद अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो हमने cutting कर ली है। अब हम गले के निशान लगाएंगे। तो यहाँ गले की चौड़ाई लेंगे चार इंच और लंबाई में लेंगे साढ़े तीन इंच। तो इस तरीके से नीचे से भी चार इंच इस तरीके से हम इसका एक चौकोर बॉक्स बना लेंगे और अब हम बोट नेक का शेप दे देंगे। नीचे लंबाई में लेंगे साढ़े सात या आठ इंच। आप इसकी लंबाई अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ से भी हम चौड़ाई में लेंगे चार इंच और इस तरीके से हम निशानों को मिला देंगे। अब इसके हम बीचों बीच सेंटर पर निशान लगाएंगे। तो हमारा आठ इंच है, बीच में हमारे चार इंच पर हम इसमें निशान लगा देंगे बीच सेंटर पर। तो इस तरीके से हमने निशान लगा लिया है। अब हम जो हमने सेंटर का निशान लगाया वहाँ से हम इस तरीके से पत्ती के शेप में छोटी-छोटी सी डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसी तरीके से हम नीचे की तरफ भी एक पत्ती के शेप की डिज़ाइन बना देंगे। अब यही शेप हमें पेपर पेस्टिंग पर भी बना लेना है। तो इस तरीके से बनाने के बाद इसकी हम cutting करेंगे।
तो हमें इस तरीके से चार पत्तियाँ कट कर ली हैं और इनको हमें इस तरीके से रख के स्टिच करना है। तो पहले हम मेन फैब्रिक की cutting कर ली है तो अब हम इनको पहले कवर करेंगे अच्छे से, उसके बाद हम गले की फिनिशिंग करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम कमर पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ मेन फैब्रिक को हमें सीधा रखना है, ऊपर से हम अस्तर रख के पहले कमर पे सीधी सिलाई लगाएंगे। अब दोनों को इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसके जॉइंट को हम अस्तर की तरफ मोड़ते हुए सिलाई लगाएंगे। अब इसको पलट कर हम चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे, इससे अच्छे से हमारा अस्तर कवर हो जाएगा। तो पहले हम पिंस लगाएंगे और अब हम चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से चारों तरफ से सिलाई लगाने के बाद अब हमने जो बोट नेक का शेप बनाया है उसको हम पेपर पेस्टिंग पर भी बना लेंगे। तो हम उन्हीं निशानों को पेपर पेस्टिंग पर बना लेंगे और बाहर से हमें आधा या एक इंच दूरी से इसको कट कर लेना है इस तरीके से। तो इसको कट करने के बाद अब हम इसको अस्तर पर रख के अच्छे से कवर करेंगे। तो इस तरीके से हमें इसको अस्तर पर रखना है, पिंस लगा लेंगे और फिर अब हम इसमें चारों तरफ से सिलाई लगा के इसको अच्छे से कवर करेंगे। तो इस तरीके से इसको कवर करने के बाद इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और कट लगा लेंगे सेंटर पर। तो अब हम ब्लाउज़ में भी इसी तरीके से सेंटर पे कट लगा लेंगे। अब हम दोनों कटों को इस तरीके से मतलब सेंटरों को मिलाते हुए और फिर इसमें हम नेक पर सिलाई लगाएंगे पेपर पेस्टिंग के किनारों से। सिलाई लगाने के बाद बीच में जो कपड़ा है उसको काट के अलग कर देंगे और छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए पलट देंगे इस तरीके से। अब इसमें ऊपर से आप सिलाई भी लगा सकते हैं, इसको अच्छे से प्रेस से भी सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से गले की फिनिशिंग करने के बाद इसको हम डबल फोल्ड करेंगे और बीच से सेंटर पर लाइन खींचेंगे एक सीधी। तो इस तरीके से बीच सेंटर पर हमें लाइन खींच लेना है। अब लाइन को भी हम बीच सेंटर पर निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से निशान लगाने के बाद अब हमने पत्ती शेप में जो पेपर पेस्टिंग की cutting की थी उनको हम अस्तर के साथ अच्छे से कवर करेंगे।
तो हमने चारों पत्तियों को अस्तर के साथ कवर कर लिया है। अब उनको हमें इस तरीके से ब्लाउज़ में रख के सिलाई लगाना है। तो हमें इस तरीके से आमने सामने रखते हुए हम पहले पेन अटैच कर लेंगे और फिर इन पर बीचों बीच सिलाई लगाएंगे। तो हमें इस तरीके से अच्छे से घुमाते हुए इसमें सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद बीच के कपड़े को हम काट के अलग कर देंगे और फिर इसमें हम किनारों पर छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे और इसको अंदर की तरफ पलट के सीधा कर लेंगे। इसी तरीके से हमें चारों डिज़ाइन को बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने चारों पत्तियों को अच्छे से पलट के सीधा कर लिया है। अब हम इसमें बैक टक्स डाल लेंगे। तो इस तरीके से साढ़े चार चार इंच पर हमें बैक टक्स डाल लेना है। तो बैक टक्स डालने के बाद अब हम फ्लावर बनाएंगे। तो फ्लावर बनाने के लिए यहाँ हमें छोटे छोटे चौकोल पीस कट कर लेना है और उनको इस तरीके से ट्रायंगल शेप में सिलाई लगाते जाएंगे। तो इस तरीके से हमें पाँच या छः कट करना है और इस तरीके से हम ट्रायंगल्स बना लेंगे और किनारों से सिलाई चला लेंगे।
बाहर से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी cutting करके हम इस तरीके से इनको रेडी करेंगे। तो हमने पांच ट्रायंगल्स बना के यहाँ रेडी कर लिए हैं। अब इनको हमें इस तरीके से सुई धागे से छोटे-छोटे टाँका लगाते हुए हम इस तरीके से धागा में भरेंगे इनको। पांचों को डालने के बाद हम धागा को अच्छे से खींच देंगे तो ये हमारा फ्लावर बन जाएगा। इस तरीके से खींचने के बाद हम धागे में अच्छे से नॉट लगा देंगे। तो हमने इसमें बीचों बीच बटन भी लगाया है। इस तरीके से हमारा ये खूबसूरत सा फ्लावर बन के तैयार है। अब इसको हम ब्लाउज़ में बीचों बीच अटैच कर देंगे। तो इस तरीके से लगाएंगे हम बीचों बीच। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी खूबसूरत सी डिज़ाइन बन के रेडी है। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.